मोर्निंग बच्चो मैं भेश्चकुमार अपने साथ ही योगिन दुवेदी जी के साथ भासा सिच्छन भाग एकईस में आपका स्वागत है और आज हम पढ़ेंगे उ और बड़ाउ की मात्रा अभी हम लोग आ, आ, ए, ए, आ, ओ, अंग, अहा इस प्रकार करम से पढ़ते रह हैंगे तो अभी हम आए हैं केवल उ और बड़ाउ तक तो बच्छोटा उ की मात्रा नीचे अक्षर में इस प्रकार से ये लातुर बना देते हैं और उ की धुनी निकालते हैं उ, उ, पा में लगाया, पू, का में लगाया, कू, खू, गू, गू, इस प्रकार किसी भी अक् हमने मात्रा लगाई तो पू, आगे का अक्षर है ला, पूल, क्या बना है ये, पूल, पू, स, त, क, पुस्तक, क्या है, पुस्तक, अब ता में यहां कोई मात्रा नहीं है, का में तो पिलको धीरे बोलेंगे, तक, पू, पा में उ की मत्तब, पू, स, त, क, पूस्तक, सु, रा ही सुराही सा में छोटाओ की रा में आ की रा हा में बड़ी की मात्रा इ अभी ये जो है मात्रा हमने पिछले एपिसोड में पिछले भाग में पड़ी है सुराही गा में लगाई छोटी उकी मात्रा गु लाब गुलाब अब बड़ा उकी मात्रा उ जैसे ये क्या है उन क्या इसको पढ़ेंगे उ थोड़ा इसकी आवाद जो है उसकी ध्वनी हम लोग तेज बोलेंगे उ जैस्पकार ये देखो फा में लगाई फूल फूल ये क्या वने है वेटा क्या वने है फूल तो इसको लखेंगे इस्पकार फा में उकी मात्रा लगाएंगे फूल सूरज जूता ता में आ की मात्रा है जा में बड़ा उकी मात्रा है जूता ये क्या है चूहा ठीक चामेकाय की मात्रा है बढ़ाओ की यह पन लोग पढ़ रहा है तो सभी में अक्षरों में फू, सू, जू, चू तो फूल, सूरज, जूता, चूहा इस प्रकार एक बार कुन है हम लोग पढ़ेंगे पुल, पुस्तक, सुराही, गुलाब बढ़ाओ में आएंगे फूल, फूल के साथ जैसे लखना चाहें अपन लोग कोई भी अक्षर हम बोलेंगे आपको कि धूल लखो तो इसी प्रकार अपन लोग धूल लखेंगे और इस प्रकार हमने आज आज आपको छोटा आओ और बड़ा आओ की मात्रा पढ़ना और इसकी धुणी निकालना सिखाई और इसी प्रकार हम इमलाब हो लेंगे तो आप लोग आगे जो है भाग में उसको लिखना सीखेंगे और ये गरहकार आपको घर से करके लाना है ठीक है? थैंक यू